पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नीतीश सरकार को लेकर के बहुमत साबित करने का जो कयास था, जिसको लेकर के अटकलबाजियाँ चल रही थी, वो क्लियर हो गया और भारतीय जनता पार्टी ने ये दावे के साथ कह दिया है कि बहुमत तो हर हाल में साबित हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी का यह दावा कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने सारी प्लानिंग लगभग बना ली है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां लोकसभा का सत्र समापन हुआ, उसके साथ साथ अब पूरी तरह से Bihar के 40 के 40 जो सांसद हैं वो पटना में डेरा डालेंगे। इसके साथ ही राजनीतिक गहमा-गहमी भी बढ़ जाएगी और जहां एक तरफ लोकसभा की तैयारियां चलेंगी, वहीं Bihar में सरकार भी चलेगी। इस बात का दावा भारतीय जनता पार्टी ने किया है। भारतीय जनता पार्टी के तरफ से नित्यानंद राय ने इस बात का दावा किया है कि किसी भी हाल में Bihar की सरकार बहुमत साबित करेगी, इसमें कोई संशय नहीं है। हमारे पास आंकड़े हैं और उन्हीं आंकड़ों के आधार पर राज्यपाल ने हमें सरकार बनाने का निमंत्रण दिया है। आपको बता दें कि नित्यानंद राय लगातार Bihar में पूरी तरह से फोकस्ड हैं और नित्यानंद राय सीधे तौर पे गाइड होते हैं अमित शाह से, क्योंकि आप जानते हैं कि विभाग भी उनका वही है। इन सारी बातों को लेकर के जो परिस्थितियां उत्पन्न हुई हैं Bihar में, उसको लेकर के उन्होंने सारे संशय से पर्दा उठाते हुए साफ तरीके से कहा है कि कुछ भी होने वाला नहीं है। पत्रकारों से बातचीत करते हुए जिस तरह से नित्यानंद राय ने कॉन्फिडेंस दिखाया है, उससे साफ लगता है कि सब कुछ तय है। इन सारी बातों को लेकर के उन्होंने एक तरफ जहां Bihar में बहुमत साबित किए जाने की बात कही है, उस पर दावा भी किया है, वहीं दूसरी तरफ उन्होंने कहा है कि सरकार भी बहुत बेहतर ढंग से चलेगी और Bihar का विकास भी खूब होगा। आपको बता दें कि इसके साथ साथ उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल और तेजस्वी यादव पर तंज भी कसा है। इसके साथ साथ और कई बातें उन्होंने कही है। उनमें से सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारी तरफ नहीं बल्कि अपनी तरफ देखें, उनके कितने विधायक उनके साथ रहेंगे, जाएंगे या उनका पार्टी ही समाप्त हो जाएगा। इन सारी बातों की तरफ इशारों इशारों में उन्होंने बहुत कुछ कहा है। सीधी तौर पे आप समझ लीजिए कि नित्यानंद राय ने जो बातें कही है, उन बातों का मायने यही है कि कल 18 घंटा पहले ही उन्होंने अनाउंस कर दिया कि बहुमत साबित कर लिया है एनडीए सरकार ने, इसमें कोई संशय नहीं है। अब तेजस्वी यादव अपना घर संभालें, अपनी दुकानदारी संभालें। इस बात को लेकर के नित्यानंद राय ने ठोक करके जो बातें कही है, हम आपको सुनाते हैं कि उन्होंने इसके अलावे भी बहुत सारी बातें कही है। उन बातों के मायने क्या हैं और क्या भारतीय जनता पार्टी ने जो दावा किया था कि हर हाल में बहुमत साबित कर लिया जाएगा, नित्यानंद के राय के इस दावे में कितना दम है, आप सुनिए क्या कह रहे हैं नित्यानंद राय।
एनडीए के सारे लोग ए झूठ हैं और तेजस्वी जी को कल पता चलेगा, वो अपना घर देखें, अपना घर बचाए। कल एनडीए बहुमत हासिल करेगी।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।